बहुत fundamental shift आया मोधी जी ने rail budget को general budget में merge किया और इसके पीछे बहुत बड़ी thought process थी जब अलग budget होता था तब भारत सरकार का एक विभाग railway को जब पैसे देता था उस पे ब्याज लगता था मोधी जी ने तुरंत इस illogical बात को कतम करके rail budget और general budget को merge किया और इसका result क्या आया जहां 30,000 करोड के आसपास railway को भारत सरकार नए investment के लिए देती थी वो आज संख्या कितनी है 2,40,000 करोड और मध्यप्रदेश के context में अगर देखो इस बात को मध्यप्रदेश के साथ Congress की सरकारों ने हमेशा एक सौतेला विभार किया बात करेंगे मध्यप्रदेश के development की ल funds में 632 करोड रुपे पर annum average मध्यप्रदेश को मिलता था आज मोदी जी देते है 13,607 करोड आप देखो साथियो ये जो संख्या है ये इनकी जो पूरी संख्या थी Congress के समय की वो आज इस कॉमा के बाद में ही रह गई ये फरक आया है ये फरक आया है सोचने का तरीका और जो मोदी जी का promise है उस promise को यहाँ पर implement करने का तरीका